मेबी लास्ट कोईडर ओफ 2018 या तो फर्स्ट कोईडर ओफ 2019 में आपको देखने को मिल सकती है एक बिलकुल ही नई याने की रिफ्रेश एंड रिवेंप रेनो डस्टर सो आज के इस वीडियो में हम इसी कार के ऊपर बात करेंगे और जानेंगे कि क्या-क्या चीजें ऐसी होगी जो नहीं होगी और कितनी एक्साइटिंग होगी So let's get into it अगर आप इस चैनल पर फर्स टाइम आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकोन को प्रेस करके मुझे इंस्टाग्रम पर फोलो करना मत भूलिएगा नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से आप सबका स्वागत है अपनी इस इंक्रेडिबल चैनल में इंक्रेडिबल इंफोस के साथ मेरा नाम है जई दवे और आप देख रहें इंक्रेडिबल आटोस टीवी 2017 के फ्रेंक्फर्ट मोटर शो में इस कार को फर्स टाइम अन्वेल किया गया था और तब से लेके अब तक इस कार के बहुत सारे आने वाली आइडेंटिटी है उसको कायम ही रखा जाएगा फ्रंट में यहां पर ग्रिल के साथ एक यूनिकली प्लेस्ट हैडलाइट एसेम्बली इस कार को फरंट से ही पहले से बहुत ज्यादा बॉल्डर वाइडर और एक एग्रेसिव लुक जो है वो दे देता है वहीं साइड प्रोफाइल की अगर बात करें तो बड़े से अलोई विल्स जो की एट्रेक्टिव भी है उसके साथ आने वाले बड़े टायर्स को कवर करने के लिए एक बड़े से वील आर्चिस की डिजाइन जो की मस्क्यूलर इन शेप है और एंजिन बे में एक प्रॉपर एर सर्कूलेशन प्रोवाइट करने के लिए इन ही वील आर्चिस के पीछे एक फॉक्स एरवेंग्स दिये है जो की ना सिर्फ दिखने में एट्रेक्टिव है बलकि फंक्शनलिटी के मामले में भी बहुत ही अच्छा आइडिया कह सकते ह अला कि यहां पे शाप लाइनिंग्स और ब्लेक्ड आउट बीपिलर जैसे एलिमेंट्स जो है वो इसकार की साइड प्रोफाइल को बहुत यह अची तरह से एक स्पॉर्टी और डिस्टिंक्ट लुक जो है वो दे देते है इसी के साथ अगर रियर की बात करें तो रियर प है वहीं अगर इंटियर पॉर्टिं की बात करें तो इंटियर में बहुत जियादा मेजर अपग्रेड के चांसे बहुत ही कम है और प्रॉब 5 दिये जाए उन्हसं मिलता जूलता जो इंटिये प्रयदों इसमें दिये जाए अलकि यहां पर अधो सबसे बड़ा पॉइंट उन सारे features को हम यहाँ पे इस Duster में expect कर सकते हैं और अगर आपको चाहिए तो अभी इस वीडियो को pause करके आप screenshot जो है वो ले सकते हैं और इस बिल्कुली नए platform के साथ आने वाली नए Duster के power trains के बारे में बात करें तो 1.2 liter TCE petrol engine और 1.6 liter DCI diesel engine जो है वो provide कर दिये हैं जो कि रेनो के बिल्कुल नए technology के साथ आने वाले engines होने वाले हैं जो कि recently रेनो ने develop की है जिसमें अगर power delivery देखें तो 1.2 liter TCE petrol engine है वो 124 bhp का power देगा और 1.6 liter diesel engine देगा 130 bhp का power इसी के साथ इस car में हो सकते हैं 6-speed manual and 6-speed automatic transmission के भी options और additionally मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि top spec models में शायद Duster की range में offer किया जा सकता है 4x4 का भी options जो कि Duster के fence के लिए बहुती बड़ी बात कह सकते हैं हाँ यहाँ पे मैं आपको यह भी बता दूँ कि officially कोई भी information Duster के लिए रेनो ने अभी तक नहीं provide की है लेकिन यह उमीद जरू कर सकते है कि Duster में यही नए engine जो है वो 1.5 liter जो tried and trusted Duster के engine है उनको replace कर सके और अगर ऐसा हुआ तो competition के tension वाले दिन जो है वो शुरू क्योंकि 1.5 liter DCI याने कि K9K engine जो है वो कहीं न कहीं competition में अब थोड़ा पूरा ना जरूर कह सकते हैं और इंडिया में बहुत सरे car enthusiast के लिए अपनी favorite और beloved mini SUV जो है वो एक बिलकुली refreshed and revamped दवतार में अगर आती है तो definitely competition के लिए tension ही कहा जा सकता है और अगर ऐसा हो गया कि नए engine के साथ ये car जो है वो मिल जाएगी तो ये जो car है वो market में एक success ला सकती है Renault के लिए जो की Renault के numbers को बहुत ही अच्छी तरह से improve करने में support कर सकती है और इसी बात पर मैं आपसे एक छोटी जी request करना चाहूँगा कि अगर हो सकता है तो इस वीडियो को एक छोटा सा like button जो है वो press करके आप मेरी help कर सकते हैं और आप अपने friends और family members को ये वीडियो जो की हाल फिलाल में एक mini SUV को purchase करने के लिए planning कर रहे है उनको ये वीडियो शेयर करके उनकी और मेरी दोनों की help कर सकते हैं इसी के साथ उनको ये भी कहिए कि ऐसे ही interesting और informative वीडियो के साथ उनको अगर हर रोज updated रहना है तो please इस चैनल को subscribe करके वो bell icon को भी press कर दीजिये ताकि हर रोज एक नए वीडियो के साथ जब भी मैं आऊ और additionally Sunday को रात को 9 बजे जब मैं live आऊ तब वो मुझ से बाते कर सके और इसके लिए उनको भी notification जो है वो मिल सके है तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन बहुत ही जल्द ऐसी किसी incredible infos के साथ अपनी इस incredible channel मैं मैं जईदवे आपके सामने वापिस हाजिर होंगा तब तक के लिए choose wise, drive safe और live in credible, right? Thank you. झाल